बच्चों, हम बारहवीं कक्षा की गणित की पाठ्य पुस्तिका का अध्याय एक संबंध और फलन पढ़ रहे हैं, जिसके पहले प्रश्न का हल हम पिछले भाग में प्राप्त कर चुके हैं। आज हम दूसरे प्रश्न से हल प्राप्त करेंगे। देखिएगा बच्चों, दूसरे क्वेश्चन पर नजर डालते हैं, क्या कहता है। सिद्ध कीजिए कि वास्तविक संख्याओं के समुच्चय आर में, वास्तविक संख्याओं का समुच्चय है आर, जिसमें कि संबंध आर को परिभाषित किया गया है। अब संबंध का नाम भी आर है और वास्तविक संख्याओं के समुच्चय को भी क्या कहते हैं, आर। ये आर और ये आर में थोड़ा डिफरेंस है। ये रिलेशन को व्यक्त कर रहा है और ये जो आर है ये वास्तविक संख्याओं के समुच्चय को व्यक्त कर रहा है। एक बात आगे कह रहा है ए का बी के साथ संबंध बनेगा सच दैट, सच दैट के बाद संबंध की शर्त लिखी जाती है, नियम लिखा जाता है, प्रतिबंध लिखा जाता है। ए से बड़ा या बराबर हो बी स्क्वायर तब बनेगा। ठीक है, आगे क्या कहता है, द्वारा परिभाषित संबंध आर न तो समतुल्य है, न सममित है और न संक्रामक है। ये बात आपको सिद्ध करनी है बच्चों। तो ठीक है, हम स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन को करना। तो देखिए, सबसे पहले हम समतुल्यता की बात करते हैं। समतुल्यता क्या कहती है कि प्रत्येक, प्रत्येक वास्तविक संख्या खुद के साथ संबंध बनाना चाहिए। देखिए, आर वास्तविक संख्याओं का समुच्चय है तो प्रत्येक रियल नंबर के लिए बात होगी, क्योंकि जो आपका रिलेशन है R such that R to R define किया गया है, किसमें परिभाषित है, आर से आर में, वास्तविक संख्याओं के समुच्चय से वास्तविक संख्याओं के सम... तो प्रत्येक वास्तविक संख्याओं के बारे में यहां बात होने वाली है। प्रत्येक वास्तविक संख्या अगर खुद से संबंध बना लेगी तब तो ये समतुल्य हो जाएगा। और अगर आपने बच्चों एक उदाहरण दे दिया, कहने का मतलब आपने इस आर में ऐसा कोई एक्स ढूंढ लिया, ऐसा एक्स ढूंढ लिया जो खुद के साथ न जुड़े, खुद के साथ संबंध न बनाए, तब आप कह पाएंगे कि समतुल्य नहीं है। तो समतुल्यता का खंडन करने के लिए आपको एक वास्तविक संख्या की जरूरत है जो खुद के साथ संबंध न बना पाए। तो देखते हैं बच्चों, वास्तविक संख्याओं के समुच्चय में जीरो और वन के बीच की संख्याओं की बात करें, किसके, जीरो और वन के मध्य में अनंत संख्याएं हैं, जैसे कि एक बट्टा दो है, एक बट्टा तीन, एक बट्टा चार, एक बट्टा पाँच, ये बहुत सारी संख्याएं ऐसी हैं जो जीरो और एक के बीच में मिलेंगी आपको वास्तविक संख्याएं। अब मुझे बताइए, अगर मैं एक से बड़े की बात क्यों नहीं कर रहा हूं, यहां मैं दो की बात करता हूं, तो दो तो खुद के साथ संबंध बना लेगा। क्यों? क्योंकि क्या कह रहा है कि अगर दो का दो के साथ संबंध है तो देखिए ए की जगह ये और बी की जगह ये, ए और बी बराबर भी है, ए और बी बराबर हैं, ये भी दो, ये भी दो, ये क्रमित युग्म दो का दो के साथ संबंध बता रहा है। तो ए की जगह कौन आया? दो, और बी की जगह भी कौन आया? दो। It means A equal to B. संबंध का प्रतिबंध क्या है ये आपके सामने लिखा हुआ है। तो आप कहेंगे कि ए की जगह मैं पहले वाला दो लिख दूं और बड़ा या बराबर का बीच में चिन्ह है, और दूसरी जगह दो बी की जगह लिख दूं और इसका स्क्वायर कर दूं। बताओ ये बात सत्य है कि नहीं है? बिल्कुल सत्य है। दो का स्क्वायर दो से बराबर नहीं है तो क्या हुआ? बड़ा तो होगा ही, और बराबर या बड़ा होगा तो संबंध बन जाएगा। तो इससे क्या प्राप्त हुआ? इससे प्राप्त हुआ दो का दो के साथ संबंध बन गया। कौन सा? R relation. Two comma two belongs to R. बच्चों अब बच्चे ये कहेंगे कि सर जीरो से एक के बीच में हमें ऐसी अनंत संख्याएं मिलेंगी जो खुद के साथ संबंधित नहीं हो पाएंगी। फॉर एग्जाम्पल एक बट्टा दो मैंने बीच में लिखा है, एक बट्टा दो का एक बट्टा दो के साथ संबंध नहीं बनेगा बच्चों, एक बट्टा दो एक बट्टा दो के साथ रिलेशन नहीं बना पाएगा। कारण क्या है? देखो ए की जगह एक बट्टा दो और बी की जगह भी एक बट्टा दो, बी की जगह भी क्या आया? एक बट्टा दो, यानी कि one by two one by two से संबंधित है। कब होगा? जब ये शर्त पूरी होगी। देखते हैं, ए की जगह एक बट्टा दो लिखो इसमें, तो एक बट्टा दो लिखा, बड़ा या बराबर है क्या एक बट्टा दो के होल स्क्वायर से? बी की जगह लिख दिया, नहीं है, ये तो क्या हो जाएगा एक बट्टा चार। तो आप क्या कहेंगे कि एक बट्टा दो एक बट्टा दो से संबंधित नहीं हो पाएगा। बस ऐसी संख्याएं आपको अनंत संख्याएं कहाँ मिलेंगी? जीरो से एक के बीच में, जो कि वास्तविक संख्याएं होंगी और वो खुद के साथ संबंध नहीं बना पाएंगी। अगर ऐसी एक भी संख्या का बच्चों ने उदाहरण दे दिया तो ये सिद्ध हो जाएगा कि संबंध जो है वो समतुल्य नहीं है, क्योंकि समतुल्यता कहती है जिस समुच्चय में आप संबंध परिभाषित कर रहे हो उस समुच्चय का प्रत्येक अवयव स्वयं से संबंध बनाए। तो चलिए कैसे लिखेंगे इस क्वेश्चन को देखिए। समतुल्यता, पहला पॉइंट लेता हूं, समतुल्यता। समतुल्यता का खंडन कैसे किया? एक बट्टा दो का एक बट्टा दो के साथ हमने दिखाया। तो समतुल्यता में हम लिखेंगे कि एक बट्टा दो जो है बिलोंग्स टू आर है। बिलोंग्स टू आर मतलब वास्तविक संख्याओं का समुच्चय। हम जानते हैं कि एक बट्टा दो बिलोंग्स टू आर होता है और एक बट्टा दो से बड़ा या बराबर नहीं है एक बट्टा दो का होल स्क्वायर, नहीं है ना बच्चों। तो फिर हम कह देंगे ये जो प्रतिबंध है ए से बड़ा या बराबर हो बी स्क्वायर, ये संतुष्ट नहीं होता है, और संतुष्ट नहीं होता है तो एक बट्टा दो का एक बट्टा दो के साथ संबंध नहीं बन पाता है। आप कहेंगे एक बट्टा दो का संबंध जो है एक बट्टा दो के साथ नहीं। गणितीय रूप में लिखने का तरीका क्या है? बिलोंग्स टू को काट दो, तो आप कहेंगे one by two comma one by two not belongs to R.
तो इस बात को कहते ही आप कह देंगे कि जो आर संबंध है आपका, संबंध आर स्वतुल्य नहीं है, क्योंकि आपने एक एग्जाम्पल ढूंढ लिया जो खंडन करता है परिभाषा का। ठीक है, अच्छा, जरूरी नहीं है आप एक बटा दो लो, मैंने कहा जीरो से एक के बीच में कोई भी संख्या हो, एक बटा तीन ले लीजिए, एक बटा चार ले लीजिए, एक बटा तीन ले लेंगे, यहाँ पर मिलेगा एक बटा तीन, एक बटा तीन का होल स्क्वायर क्या बड़ा होगा एक बटा तीन से? नहीं होगा, तो एक बटा तीन का भी एक बटा तीन के साथ नहीं बना। कई संख्याएं आपको मिलेंगी, लेकिन वो मिलेंगी कहाँ? जीरो से एक के मध्य में बच्चों। तो आप इस तरह से इस क्वेश्चन को बता सकते हैं स्वतुल्यता के बारे में कि स्वतुल्य सिद्ध कर दिया नहीं है। अब बात आई सममितता की, तो देखिए सममितता के लिए क्या लिखेंगे। सेकंड थिंग, सममितता। ठीक, सममितता की बात करते हैं। शर्त क्या है संबंध की, मैं ऊपर लिख दे लिख देता हूं, ए से बड़ा या बराबर हो बी स्क्वायर, ये बात पूरी होनी चाहिए बच्चों। ठीक है, तब ए और बी का संबंध बन पाएगा। क्वेश्चन ये आपसे कह रहा है, बताइए अगर ए बी का मैं मान के चलूं तो क्या बी ए से बड़ा हो जाएगा? ऐसे कोई उदाहरण ए और बी के आप दे सकते हो? बिल्कुल दे सकते हो। माना माना ए बराबर ले लीजिए एक और बी बराबर ले लीजिए पांच, या तीन ले लेते, चार ले लेते, पांच ले लिया, एक और पांच का संबंध बनेगा, लेकिन विपरीत संबंध पांच का एक से नहीं बन पाएगा। तो हम क्या कह देंगे कि सममित नहीं है। अगर एक भी अवयव ऐसा, एक भी क्रमित युग्म में ऐसा मिल जाए जिसका विपरीत संबंध प्राप्त नहीं हो रहा हो, तो हम क्या कह देते हैं, सममित नहीं है। मतलब ए बी मिले लेकिन बी ए न मिले, ए का बी के साथ बन जाए लेकिन बी का ए के साथ न बने, ऐसी स्थिति अगर आपने पैदा करके दिखा दी तो आप बात का खंडन कर देंगे, सममितता का खंडन कर देंगे और आप कह देंगे कि संबंध सममित नहीं है। तो देखिए कैसे करेंगे, तो ए बराबर एक, बी बराबर पांच, ए की जगह क्या माना है बच्चों ने, एक, बड़ा या बराबर है क्या पांच, बी की जगह पांच, तो स्क्वायर भी लगाना है, बिल्कुल है, ये बात सत्य है, सत्य है। तो कहेंगे हम कि एक का पांच के साथ संबंध आर बन रहा है। ठीक है, इसको गणितीय रूप में ऐसे लिखते हैं। अब पांच और एक का चेक करेंगे, पांच और एक का चेक करेंगे तो उल्टा कर देंगे, पहले कौन आ जाएगा यहां पर पांच और यहां पर क्या आ जाएगा एक। आपको अगर बी का ए के साथ बनाना है तो यहां पर बी आ जाएगा, यहां पे ए आ जाएगा। तो बी की जगह कितना है आपके पास पांच, परंतु आप कहेंगे परंतु जो पांच से बड़ा या बराबर नहीं होता एक स्क्वायर, और नहीं होता तो पांच का एक के साथ नहीं बन पाएगा, क्योंकि संतुष्ट नहीं होगा आपका जो प्रतिबंध है, वो नियम जो है। इंप्लाइज दैट पांच एक नॉट बिलोंग्स टू आर, ये लिख दिया। तो क्या कह दिया आपने? कह दिया कि जो आर है वो क्या नहीं है, सममित नहीं है, नहीं है। ये सममितता के बारे में बच्चों ने बोल दिया। क्लियर बच्चों? अब आगे चलते हैं, आगे बढ़ते हैं तो हम देखते हैं कि संक्रामकता के बारे में खंडन करेंगे। तो ए, बी और सी तीन अवयव आपको पता होने चाहिए। देखिए एक स्लाइड और लेते हैं इसके लिए समझने के लिए। और आपने कहा संक्रामकता, तीन अवयव बच्चों को वास्तविक संख्याओं में पर, संबंध को परिभाषित कर रहे हैं, तो तीनों संख्याएं वास्तविक संख्याएं होनी चाहिए बच्चों, ये याद रखें। तो आप कहेंगे माना, एक तो ए बराबर मानना है, एक बी बराबर मानना है और एक आपको सी के बराबर मानना है। ठीक है, तो मैं मानने के तरीके बताता हूं आपको कि कैसे ए और बी का बन जाएगा। अच्छा, हमें करना क्या है उस ओर ध्यान देना है। हमें ऐसे ए बी सी चाहिए कि ए का बी के साथ बन जाए और बी का सी के साथ बन जाए, लेकिन ए का सी के साथ नहीं बने। कहने का मतलब मैं ऊपर लिखता हूं यहां पर साइड में, आपको कुछ ऐसा चाहिए, अलग से लिख देता हूं कि ए से बड़ा या बराबर हो बी स्क्वायर, तो ए बी का बन गया, और बी से बड़ा हो या बराबर हो सी का स्क्वायर, तो बी सी का भी बन गया, परंतु ए का सी के साथ नहीं बनना चाहिए, ऐसी वास्तविक संख्या है। तो इसका मतलब मुझे कैसा चाहिए कि जो ए है उससे बड़ा या बराबर न हो सी स्क्वायर, ऐसा कुछ ढूंढना है, इस तरह का ढूंढना है बच्चों। क्लियर? इस तरह का जब आप ढूंढेंगे तो आपका काम हो जाएगा। ए बी सी ऐसे ढूंढने। तो देखिए मैं इसकी बात करूं बी की, तो सबसे पहले बी मान लो, कुछ भी मान लो, कोई भी वास्तविक संख्या एक, दो, तीन, चार, पांच में से कुछ भी मान लो, छह मान लो, सात मान लो, चलो मैंने पांच मान लिया, ये लो मैंने बी को क्या माना, पांच। अब मुझे ए का बी के साथ बनाना है, तो बी का स्क्वायर ए से बड़ा होना चाहिए, बी का स्क्वायर ए से बड़ा होना चाहिए। बी कौन है, पांच, बी का स्क्वायर क्या है, पच्चीस, पच्चीस से थोड़ा सा छोटा ए को ले लो। मानने का तरीका याद रखें, आप और भी उदाहरण दे पाएंगे। आपने क्या किया, पांच का स्क्वायर पच्चीस, तो इसको चौबीस मान लिया, किसको, ए को। अब ए और बी का बन गया।
अब सी को मानने की बात आई, किसकी बात आई? सी की। इस तरह से मानना है कि बी से बड़ा या बराबर हो सी स्क्वायर, तभी तो बी सी का बन पाएगा। चलिए, बी कौन है? पांच, पांच से बड़ा होना चाहिए सी स्क्वायर, तो मैं छोटी से छोटी संख्या मान के, मानने की कोशिश करूंगा कि पांच से बड़ी हो जाए, लेकिन वो फिर चौबीस से छोटी रह जाएगी, तब ए और सी का नहीं बन पाएगा। मेरे पास ऐसे एग्जाम्पल आ जाएंगे। तो मैं छोटी से छोटी संख्या क्या मानूं कि पांच से बड़ी हो जाए, तीन मान लूं सी को। क्यों? क्योंकि तीन का स्क्वायर कितना बनेगा? नौ, तो पांच से तो नौ बड़ा हो जाएगा और तीन का स्क्वायर चौबीस से बड़ा नहीं हो पाएगा, तो ए और सी का संबंध नहीं बन पाएगा और खंडन हो जाएगा संक्रामकता की परिभाषा का, और हम सिद्ध कर देंगे कि संक्रामक नहीं है। क्लियर? चलिए हम कहते हैं तब चौबीस से बड़ा है या बराबर है पांच स्क्वायर, नहीं है क्या? बिल्कुल है, पच्चीस है और ये चौबीस है, तो ये इंप्लाइज कर देगा कि चौबीस एक वास्तविक संख्या है जिसका पांच के साथ संबंध आर बन जाता है, तो चौबीस कोमा पांच बिलोंग्स टू आर। तथा आप कहेंगे कि अब पांच का तीन के साथ, बी का सी के साथ देखते हैं, तो पांच इधर आ जाएगा, बड़ा या बराबर सी स्क्वायर, यानी कि कितना हो जाएगा? तीन स्क्वायर, बिल्कुल है, सत्य बात है, पांच से बड़ा होता है तीन स्क्वायर नौ, तो बड़ा होते ही संबंध बन गया पांच कोमा तीन बिलोंग्स टू आर। परंतु, परंतु आप कहेंगे कि चौबीस यानी कि ए का और सी का चेक करेंगे अब, तो ए का मतलब चौबीस बड़ा या बराबर हो सी स्क्वायर, सी स्क्वायर मतलब तीन स्क्वायर नहीं है, ये नौ और ये चौबीस, ये तो छोटा रह गया, बड़ा कहां है? ये बात सत्य नहीं हो सकती थी, तो ये सत्य नहीं हो सकती तो चौबीस का तीन के साथ बन भी नहीं सकता संबंध। आप कहेंगे twenty four comma three not belongs to R, तो आपने सिद्ध कर दिया ना कि ए का बी के साथ बना, बी का सी के साथ बना, लेकिन ए का सी के साथ नहीं बना। यही तो खंडन है परिभाषा का। आपने कहा कि संबंध आर, आर संक्रामक नहीं होगा, नहीं है। ये सिद्ध करना था आपको, क्वेश्चन हो गया। अच्छा बच्चे, इस मानने वाले की बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बच्चों, इंपॉर्टेंट लगा के रखना इस क्वेश्चन पर, एग्जाम की दृष्टि से बहुत अच्छा क्वेश्चन है। आपको ऐसी वास्तविक संख्याएं खोजनी पड़ती हैं जिनसे कि आप ये बता सको कि संबंध समतुल्य नहीं है, सम्मित नहीं है और संक्रामक भी नहीं है। और कोई एग्जाम्पल इसका लेके देखें एबीसी का, ठीक है। बच्चे कहें सर पांच ही क्यों, हमें रटना थोड़ी है, हमें तो समझना है, ले लो तुम्हारी, लेकिन सबसे पहले बी को छह ले लिया, अब ए और बी का बनाने के लिए बी स्क्वायर ये वाला प्रतिबंध चाहिए, तो बताइए बी स्क्वायर कितना होता है? छत्तीस, छत्तीस से जस्ट छोटा ले लो, पैंतीस ले लो इसको, ठीक, पैंतीस ले लिया सब। अच्छा, छह से बड़ा होना चाहिए सी स्क्वायर, तो छह से बड़ा है इसको तीन ही रहने दो, या चार ले लोगे तो भी चल जाएगा, पांच ले लोगे तो भी चल जाएगा, कोई फर्क नहीं पड़ता। आप अपने तरीके से एग्जाम्पल अपनी दृष्टि से ले सकते हैं, मैंने आपको तरीका बता दिया है बच्चों। तो ध्यान में रखिएगा इस क्वेश्चन को कैसे करना है। इस तरह से आपको मैंने पहले भी कहा है कि जब भी स्वतुल्यता, सममितता और संक्रामकता की परिभाषा को आप खंडित करके, खंडित करके बताएंगे तो आपको उदाहरण बताने होंगे, उसका तभी खंडन हो पाएगा और तभी आप कह पाएंगे कि स्वतुल्य नहीं है, सममित नहीं है, संक्रामक। अगर आप उदाहरण नहीं दे पाए, इस तरह के एग्जाम्पल्स नहीं ढूंढ पाए अपने समुच्चय में, तो फिर आपको मानना होता है कि वो है। या तो आप सिद्ध करें कि नहीं है, और नहीं कर सकते हैं तो वो स्वतः ही सिद्ध हो जाता है कि वो है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं बच्चों। क्या कहता है, जांच कीजिए कि क्या समुच्चय एक दो तीन चार पाँच छः समुच्चय का नाम दे दिया, तो मैं मान लेता हूं इस समुच्चय का नाम ए है और ए में एलिमेंट है एक दो तीन चार पाँच छः, ये ए में एक संबंध आर परिभाषित है सच दैट ए समुच्चय में है तो ए से ए में परिभाषित हो गया, ए पर है तो ए से ए में संबंध परिभाषित हो गया। ठीक है, संबंध की शर्त क्या है, ए का बी के साथ संबंध बनेगा यदि बी बराबर ए प्लस वन हो। ठीक है, संबंध बना लेते हैं, पहले क्रमित युग्मों के रूप में निकाल लेते हैं क्योंकि छह ही तो अवयव है, बना लेंगे। देखिए पहला समुच्चय ए, ए में एक दो तीन चार, थोड़ा बड़ा ले लेता हूं, एक दो तीन चार पांच छह। दूसरा समुच्चय भी ए, एक दो तीन चार दो तीन चार पांच छह, ये भी ए आपका और ये भी ए बच्चों। क्लियर। अब अपन संबंध बनाते हैं दी गई शर्त के अनुसार, ए इधर में बी इधर में, यहां से यहां संबंध कौन परिभाषित है, आर। चलिए शर्त पूरी कर, ए बराबर एक, तो संबंध क्या है, बी बराबर ए प्लस वन। ए की जगह एक रखिए, बी का मान दो होता हुआ दिखाई दे रहा है। जैसे ही ए एक होगा, बी एक प्लस एक कितना हो जाएगा, दो, तो एक का संबंध दो के साथ। ए बराबर दो लोगे तो b यहां कितना आएगा, देखिए a बराबर दो लीजिए, दो प्लस एक तीन, तो b का मान कितना हो गया तीन, तीन का चार के साथ, चार का पांच के साथ, पांच का छह के साथ, यही संबंध बना। एक का दो के साथ, दो का तीन के साथ, तीन का चार के साथ और चार का पांच के साथ और पांच का छह के साथ। तो इन संबंधों को हम आगे लिख लेते हैं। क्या संबंध निकल कर आया आपका आर, देखिए कैसे लिखा जाता है क्रमित युग्मों के रूप में, आर बराबर एक का दो के साथ, दो का तीन के साथ संबंध बना, तीन का चार के साथ बन रहा है, चार का पांच के साथ बन रहा है और पांच का बच्चों छह के साथ बन रहा है। छह का किसी के साथ नहीं बनेगा, क्यों? क्योंकि छह लोगे तो कितना आ जाएगा, प्लस एक होते ही सात आ जाएगा और सात तो आपके समुच्चय में है ही नहीं, तो कैसे बन सकता है। क्रमित युग्मों को देखते ही हमें पता चल रहा है कि आपका समुच्चय जो था ए, उसमें थे अवयव एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, यही अवयव थे। स्वतुल्यता क्या कहती है? प्रत्येक अवयव स्वयं से संबंधित होना चाहिए। प्रत्येक, अगर एक भी अवयव ऐसा मिल जाए आपके समुच्चय में जो खुद से संबंधित न हो तो संबंध स्वतुल्य नहीं होता। परिभाषा याद रखें बच्चों। बताइए क्या एक एक से संबंधित है कहीं? समुच्चय में एक है और एक खुद के साथ नहीं बना रहा है। समुच्चय में दो भी है, दो खुद के साथ कहीं बना रहा है, दो कोमा दो कहीं दिखाई दे रहा है, तीन कोमा तीन भी नहीं दिखाई दे रहा है। इसका मतलब तीन तीन के एक उदाहरण काफी है स्वतुल्यता का खंडन करने के लिए। बच्चे लिखेंगे, देखिए स्वतुल्यता में फर्स्ट थिंग स्वतुल्यता, आप कहेंगे कि वन जो है बिलोंग करता है ए से, परंतु वन बिलोंग्स टू ए, परंतु one one not belongs to R. देखिए आर के अंदर वन कोमा वन कहीं नहीं है, तो आप कहेंगे इसका मतलब क्या हुआ, one one not belongs to R का मतलब एक जो है एक के साथ संबंधित नहीं है, मतलब एक स्वयं के साथ संबंधित नहीं है। अगर ऐसा उदाहरण आपने दे दिया, कोई अवयव है आपके समुच्चय में और वो खुद से संबंधित नहीं है, तो आप कह देंगे ना कि संबंध क्या नहीं है, स्वतुल्य नहीं है। तो आप लिखेंगे इंप्लाइज दैट आर स्वतुल्य नहीं है। सेकंड थिंग, सममितता।
सममितता समझिए, ए का बी के साथ हो तो बी का भी ए के साथ होना चाहिए, है ना। देखिए दो, एक का दो के साथ है तो दो का भी एक के साथ होना चाहिए। क्या दो का एक के साथ है कहीं? खंडन हो गया। ये उदाहरण नहीं लेना चाहिए, दूसरा ले लो, आपकी इच्छा है जो ले लो। दो का तीन के साथ है, क्या तीन का दो के साथ है? बस एक एग्जाम्पल काफी है सममितता का खंडन करने के लिए। तो आप कहेंगे कि दो कोमा तीन बिलोंग्स टू आर, इसका मतलब क्या है? दो तीन से संबंधित है। जहां दो और तीन कौन है भाई? दो तीन बिलोंग्स टू ए। दो और तीन किसके अवयव हैं? ए समुच्चय के अवयव हैं। परंतु आप कहेंगे दो तीन बिलोंग्स टू आर, परंतु तीन दो, तीन कोमा दो नोट बिलोंग्स टू आर. तो देखिए दो कोमा तीन का विपरीत संबंध नहीं मिला बच्चों। तो आप क्या कह देंगे? आप इंप्लाइज दैट करके लिख देंगे कि आर जो है सममित नहीं है। इस तरह से आप इस क्वेश्चन को कर देंगे। अगला देखिए, इसका संक्रामकता का देखते हैं कि किस तरह से कर सकते हैं। एक स्लाइड और लेते हैं। संक्रामकता, संक्रामकता का समझने के लिए पीछे चलते हैं एक बार, जो आपने लिखा था ऊपर। देखो यहां पर देखो क्रमित युग्मों का समुच्चय क्या कहती है साहब? कहती है कि ए का बी के साथ मिले और बी का सी के साथ मिले तो ये क्रमित युग्म इस तरह के मिलने चाहिए, और ए का सी के साथ न मिले तो कह दोगे कि संक्रामक नहीं है। और ऐसा होता हो सब अवयवों के लिए तो फिर संक्रामक है सभी अवयवों के लिए, लेकिन कोई भी इस तरह के नहीं मिलने चाहिए कि ए भी मिल रहा है, बी सी भी मिल रहा है, लेकिन ए सी नहीं मिल रहा है। तो ऐसे खोजने की कोशिश करते हैं। देखो एक से दो और दो से शुरू होने वाला चेक कर लो, ये रहा अगला, ये एक का दो के साथ है, मतलब ए का बी के साथ है, और फिर बी से शुरू होने वाला बी का सी के साथ है। ए मतलब एक, सी मतलब तीन, एक का तीन के साथ भी होना चाहिए था। क्या है? पूरे संबंध में नहीं है, बस खंडन हो गया। आप क्या लिखेंगे? एक का दो के साथ मिल रहा है, दो का तीन के साथ भी मिल रहा है, परंतु एक का तीन के साथ नहीं मिल रहा है। तो आप कहेंगे कि एक कोमा दो बिलोंग्स टू आर तथा दो कोमा तीन ऑल्सो बिलोंग्स टू आर, दो और तीन का भी संबंध है। जहां अवयवों के बारे में बताएं, एक दो और तीन की बात की है अपन ने, तो एक कोमा दो कोमा तीन बिलोंग्स टू ए, समुच्चय ए के ही तो अवयव हैं ये। परंतु एक कोमा तीन नोट बिलोंग्स टू आर. ऐसा कहते ही क्या कह देंगे, इंप्लाइज दैट आर संक्रामक नहीं है। ये लो, तो आपने बता दिया कि संबंध स्वतुल्य, सम्मित या संक्रामकता के बारे में जो बातें हुई आपने कह दी, यही तो आपसे पूछा था। आगे बढ़ते हैं बच्चों अगले क्वेश्चन पे। देखिए क्या कहता है, सिद्ध कीजिए कि आर में, आर मतलब ये आर कौन है, वास्तविक संख्याओं का समुच्चय में एक संबंध आर है जो ए का बी के साथ संबंध बनाता है, यदि बी जो है ए से बड़ा या बराबर हो, तो ये संबंध का नियम आ गया, प्रतिबंध आ गया। इस प्रतिबंध का जब पालन होगा तभी संबंध बन पाएगा। और समुच्चय कौन सा है, ये रहा आर, यानी कि वास्तविक संख्याओं के सम, सभी वास्तविक संख्याओं के लिए यहां बात होगी, सभी के लिए, ठीक। द्वारा परिभाषित संबंध आर स्वतुल्य तथा संक्रामक है किंतु सम्मित नहीं है। क्या बताना है, यह संबंध स्वतुल्य है और संक्रामक भी है परंतु सम्मित नहीं है। क्वेश्चन में आपको पहले ही बता दिया कि क्या है और क्या नहीं है, तो ये तो करना और भी आसान हो जाएगा। तो आपको पहले ही पता चल गया क्वेश्चन पढ़कर कि स्वतुल्य, स्वतुल्य है, तो स्वतुल्य है तो बात करते हैं क्या प्रत्येक संख्या स्वयं के साथ संबंध बनाएगी? प्रत्येक वास्तविक संख्या स्वयं के साथ संबंध बनाएगी तो स्वतुल्य हो जाएगा। हाँ, देखिए प्रत्येक वास्तविक संख्या स्वयं के या तो बराबर होगी या बड़ी होगी तो भी संबंध बन जाएगा। जैसे एग्जाम्पल देखिए, एक से दो जो है बड़ा या बराबर है तो एक कोमा दो बिलोंग्स टू आर हो जाएगा। पांच से सात जो है बड़ा या बराबर है तो फिर पांच कोमा सात, इस तरह के संबंध मिलेंगे आपको इसके अंदर। तो आप ये इस तरह के संबंध किसके अंदर बन मिलेंगे आपको, आर के अंदर मिलते हुए प्रतीत होंगे अगर बनाना चाहो तो। अच्छा मुझे बताओ, क्या दो दो के साथ बनेगा? क्या ये बात सही है? ये स्टेटमेंट सही है क्या? बिल्कुल। दो दो से बड़ा या बराबर है, बराबर तो है भाई, बड़ा नहीं है तो क्या हुआ, या तो बड़ा हो दो, अगला वाला ये अवयव या तो बड़ा हो या फिर बराबर हो, तो संतुष्ट हो गया ना। तो दो भी दो के साथ बना लेगा, बिलोंग्स टू आर. क्या एक बट्टा दो एक बट्टा दो के साथ बनाएगा? चेक करिए जरा, एक बट्टा दो से बड़ा या बराबर है क्या एक बटा दो? बिल्कुल है, बराबर तो है, बड़ा नहीं हुआ तो क्या हुआ, बड़ा होगा तो भी संबंध बनेगा और बराबर होगा तो भी, तभी तो दोनों ये चिन्ह आपके सामने है। आप कहेंगे एक बट्टा दो, एक बट्टा दो बिलोंग्स टू आर, तो संबंध बन गए। किस तरह से संबंध बनेंगे बच्चों को पता चल गया। तो आप देख रहे होंगे कि कोई भी ए अवयव लोगे वास्तविक संख्याओं के समुच्चय आर में से, तो वो वास्तविक संख्या खुद के साथ संबंध जरूर बनाएगी। क्यों? प्रत्येक वास्तविक संख्या खुद के बराबर तो होती ही है भाई। कोई भी वास्तविक संख्या ले लो, रूट दो ही क्यों ना ले लो, रूट दो रूट दो के बराबर होगा तो संबंध बन जाएगा, और होता है। रूट तीन ले लो, कैसी भी वास्तविक संख्या ले लो, खुद के बराबर तो निश्चित रूप से होगी। तो संबंध बनने की यह शर्त है कि या तो बराबर हो या अगला अवयव बड़ा हो। तो बच्चे देखो यहां पर स्वतुल्यता की बात करेंगे। स्वतुल्यता लिखने का तरीका ध्यान रखें। बताइए किसकी बात करनी है? किसी भी वास्तविक संख्या की जो कि आर में हो, तो आप कहेंगे x belongs to, for all x belongs to R के लिए x जो है x के बराबर होता है। ये संतुष्ट हो गई बात। या आप a भी ले सकते हैं बच्चों, मैं a ले लेता हूं, आपके क्वेश्चन में a दिखाई दे रहा है तो आप a ले लीजिए। देखिए आप ले लीजिए for all a belongs to R के लिए a जो है a से बड़ा या बराबर है। इज इंप्लाइज दैट अगर ऐसा है तो a का a के साथ, a की जगह कुछ भी हो सकता है, दो, पांच, सात, रूट दो, सभी वास्तविक संख्याओं के लिए बात हो रही है यहाँ पे, बिलोंग्स टू आर, ये रिलेशन है और ये क्या है, समुच्चय है वास्तविक संख्याओं का। दोनों में थोड़ा सा विभेद करके चलना है आपको, ठीक है। जब ऐसा हो जाता है तो स्वतुल्यता की परिभाषा बिल्कुल पूरी हो गई। आप कहेंगे संबंध आर, संबंध आर क्या है, स्वतुल्य है, सिद्ध हो गया। उदाहरण आपको दे दिए, ये वाला उदाहरण ले लो, ये वाला ले लो, या अपने मन से भी आप काफी सारे एग्जाम्पल्स ले सकते हैं बच्चों। ओके, आगे चलते हैं सममितता की ओर। सममितता क्या कहेगी? सेकंड थिंग, सममितता। आपको क्वेश्चन में ही बताया गया है सममित नहीं है वैसे तो, और दिखाई भी देगा अभी कि सममित नहीं है। क्यों, क्यों नहीं है सममित? देखो दो और पांच का बनेगा कि नहीं, सोचो। क्या दो से पांच बड़ा या बराबर है, बिल्कुल है, बड़ा तो है ना भाई, बराबर नहीं है तो क्या हुआ, तो बड़ा होगा तो भी संबंध बनेगा और बराबर होगा, अगला अवयव बड़ा हो या बराबर हो संबंध बनेगा, ये बात ये कहना चाहता है। तो मैं यहां कहूंगा कि दो का पांच के साथ तो बन जाएगा, अब उल्टा करूंगा तो पांच इधर आ जाएगा, दो उधर चला जाएगा, ए की जगह बी, बी की जगह ए, तभी तो बी का ए के साथ बनेगा। तो आप कहेंगे बताइए ये बात सही है क्या, मैंने पांच इधर लिख दिया और दो इधर लिख दिया, ये आपका ए था, ये आपका बी था, ये आपका ए, ये आपका बी, और बी पहले आ गया, ए बाद में आ गया, तो बी का ए के साथ चेक कर रहे हैं। सममितता क्या कहती है, ए का बी के साथ हो तो बी का ए के साथ हो, उल्टा देखते हैं। तो बताइए ये बात तो सत्य प्रतीत नहीं हो रही, दो तो पांच से छोटा होता है, बराबर भी नहीं है और बड़ा भी नहीं है, तो ये तो गलत बात हो गई, और गलत बात हो गई तो प्रतिबंध संतुष्ट न होने के कारण पांच कोमा दो नॉट बिलोंग्स टू आर, ये बात समझ में आई होगी बच्चों के। तो यही उदाहरण क्यों ना दे दें हम, माना ए बराबर दो बी बराबर पांच, संबंध की शर्त क्या है, संबंध का नियम, संबंध का नियम क्या था, लिखने की जरूरत नहीं है लेकिन याद दिला देता हूं आपको, ए से बड़ा या बराबर होना चाहिए बी। तो आप देख रहे हैं दो से बड़ा या बराबर पांच है, ये इंप्लाइज कर देगा, ये इंप्लाइज कर देगा कि दो का पांच के साथ रिलेशन बन रहा है आर। परंतु आप यहां पर खंडन करना चाहते हैं, परंतु पांच से बड़ा या बराबर नहीं है दो, तो इंप्लाइज दैट पांच कोमा दो नॉट बिलोंग्स टू आर. ठीक है बच्चों, तो आपने देखा कि ए का बी के साथ तो बना परंतु बी का ए के साथ संबंध नहीं बना। तो बच्चे बोल देंगे कि जो आर है वो सममित नहीं है, सिद्धुआ सममित नहीं है। इस तरह से बच्चों को ये क्वेश्चन कर देना है। बात आई संक्रामकता की, तो ए से बड़ा बी, बी से बड़ा सी, तो ए बी और बी सी के बन गए, तो ए से बड़ा निश्चित रूप से सी हो जाएगा बच्चों, तो ए सी का बन जाएगा, संक्रामक सिद्ध हो जाएगा। तो उसको परिभाषा से अपन कर देंगे। जब खंडन करना होता है तो ए और बी के लिए उदाहरण लेते हैं, मैंने पहले ही क्वेश्चनों में बताया है। और जब कोई बात सत्य ही है तो परिभाषा से कर दो, परिभाषा उस टाइम याद रहनी चाहिए। क्या परिभाषा थी, A B belongs to R and B C belongs to R से क्या प्राप्त हो, A C belongs to R, बिल्कुल होगा, खुद ही सोच लीजिए। आगे चलते हैं, एक स्लाइड और ऐड करते हैं इसके अंदर। देखिए संक्रामकता, थर्ड पॉइंट आपका, कैसे बताया था आपको? आपको बताया था कि संक्रामकता सिद्ध करते हैं तो अपने को क्या मान लेना है, ए बी का संबंध मान लेना है और बी सी का भी संबंध मान लेना है और ए सी का संबंध उन दोनों बातों से प्राप्त करके दिखाना है। यही तो परिभाषा कहना चाहती है। तो देखिए हम क्या कहेंगे, माना, माना A B belongs to R. बताओ बच्चों, ए का और बी का मैं संबंध बना चुका हूं, मानकर, मानकर बनाया है, मान लिया मैंने, है, है तो प्रतिबंध पूरा हुआ होगा, क्योंकि अगर प्रतिबंध पूरा नहीं होता तो संबंध भी नहीं बन सकता। तो इज इंप्लाइज दैट ए से बड़ा या बराबर होगा बी, ये एक बात, ये पहली बात। दूसरा स्टेटमेंट क्या माना, तथा बी और सी का मानूँगा तो B C belongs to R is implies that B से बड़ा या बराबर है सी, ये दूसरी बात बच्चों। एक व दो से, एक व दो से देखो बच्चों यहां समझने का प्रयास करें, ए से बड़ा या बराबर है बी, चलो बराबर को छोड़ो, बड़ा ले लो, ए से बड़ा है बी, बी से बड़ा है सी, तो क्या ए से बड़ा सी नहीं होगा? आप खुद सोच सकते हैं। चलो ये तो बड़ा, ये तो बड़े वाली बात आ गई। अब बराबर वाला लेके चल पड़ो, ए के बराबर है बी और बी के बराबर है सी, तो ए के बराबर सी नहीं होगा क्या? दोनों ही स्थितियों में, चाहे बड़े वाला ले लो चिन्ह लेके चल पड़ो, चाहे बराबर वाला चिन्ह लेके चल पड़ो, दोनों ही स्थितियों में ए का सी के साथ बनता हुआ दिखाई दे रहा है। ये बात हम एक और दो से कह सकते हैं। तो हम कह सकते हैं कि ए से बड़ा या बराबर होगा सी, ये निश्चित है। और अगर ये निश्चित है तो फिर प्रतिबंध पूरा हो गया ए और सी के बीच का, तो कह दिया कि A C belongs to R. आप ये दो चीजें मानकर चले थे, फर्स्ट एंड सेकंड, और ए और सी का प्राप्त करके दिखा दिया, तो क्या कह देंगे, संबंध आर जो है क्या है, संक्रामक है। तो आप कहेंगे इंप्लाइज दैट संबंध, क्या नाम है संबंध का, आर क्या है, संक्रामक है। तो इस तरह से आपका ये क्वेश्चन हो जाता है बच्चों। अगले क्वेश्चन पे चलेंगे, क्या कहता है देखिएगा, जांच कीजिए कि क्या आर में, ये भी वास्तविक संख्याओं का समुच्चय है, आर में एक आर इस तरह से है, ये संबंध है, ये समुच्चय है। समुच्चय किसका है, वास्तविक संख्याओं का समुच्चय। आर क्या है, संबंध है। ठीक है, संबंध कैसे परिभाषित किया है, ए का बी के साथ संबंध बनेगा कब बनेगा साहब? जब ए से बड़ा या बराबर होगा बी क्यूब, ए से बड़ा या बराबर होगा बी क्यूब। ऐसा ही क्वेश्चन नंबर सेकंड था, ये भी अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, उसके जैसे ही अपन इसको भी सॉल्व कर देंगे। ठीक है, जीरो से एक के मध्य की संख्याओं की बात की थी, याद कीजिए, जैसे एक बट्टा दो। बताओ बच्चों, क्या एक बट्टा दो से जब मैं ए की ए के साथ बात करूंगा तो मेरा पूरा क्या होना चाहिए प्रतिबंध? ए की जगह तो ए रहेगा ही रहेगा, बी की जगह भी क्या आ जाएगा ए। ये प्रतिबंध पूरा हो जाएगा तो ए का ए के साथ बन जाएगा। मतलब ए का प्रत्येक वास्तविक संख्या का खुद के साथ संबंध बनने के लिए ये शर्त पूरी होनी चाहिए। खुद के साथ बनाओगे तो बी कोई अलग थोड़ी होगा, वो तो खुद के बराबर ही होगा, यानी कि ए आ जाएगा। अब देखिए बहुत सारी वास्तविक संख्याएं ऐसी हैं बच्चों के पास जिनमें कि संबंध बनता हुआ प्रतीत होगा। जैसे मैं ए बराबर दो ले लूं तो यहां पर देखिएगा ए बराबर मैंने क्या माना, दो। ए बराबर मैंने दो माना तो दो से बड़ा या बराबर है क्या दो क्यूब? बिल्कुल है, तो दो का दो के साथ तो बन गया। तीन का ए बराबर तीन ले लूं तो क्या तीन से बड़ा या बराबर होगा तीन स्क्वायर? बिल्कुल होगा, तो तीन का तीन के साथ भी बन गया। बच्चों बहुत सारी वास्तविक संख्याएं होंगी इस क्वेश्चन में जो खुद के साथ बनती बना लेंगी संबंध, जैसे कि एक से बड़ी या एक। लेकिन जीरो से एक के बीच में ऐसी संख्याएं उपलब्ध हैं जैसे कि एक बट्टा दो, ए बराबर एक बट्टा दो ले लो तो एक बट्टा दो से बड़ा या बराबर है क्या एक बट्टा दो का क्यूब? बच्चों ये जो एक बट्टा दो, जीरो से एक की जितनी भी संख्याएं इनके ऊपर घात लगाओगे तो ये और छोटी हो जाएंगी, ये कितना हो जाएगा एक बट्टा आठ हो जाएगा, तो ये तो बराबर नहीं हुआ ना, तो एक बट्टा दो एक बट्टा दो के साथ नहीं बना पाएगा, और भी एक बट्टा तीन एक बट्टा तीन के साथ नहीं बना पाएगा। ये बात पहले भी समझा चुका हूं, उसी बात को यहां पर लिखना है। स्वतुल्यता, फर्स्ट थिंग स्वतुल्यता, स्वतुल्यता लिखेंगे। माना, माना ए बराबर एक बट्टा दो, ठीक है, किससे बिलोंग कर रहा है? वास्तविक संख्याओं के समुच्चय से। वास्तविक संख्या ही तो है एक बट्टा दो, तो बिलोंग कर रही है आर से। अब एक बट्टा दो का एक बट्टा दो के साथ चेक करने के लिए प्रतिबंध को संतुष्ट, प्रतिबंध ये वाला, क्योंकि बी की जगह ए आना चाहिए, ये वाला नहीं, इसी से ये बनकर आया है। तो मैं कहूंगा एक बट्टा दो ए की जगह बड़ा या बराबर हो एक बट्टा दो का होल क्यूब नहीं होता है।
नहीं होता है तो हम दे देंगे उदाहरण की एक बट्टा दो जो है एक बट्टा दो के साथ संबंध आर न, नहीं बना पाएगा, नोट बिलोंग्स टू आर. और जैसे ही आपने दिखा दिया कि एक वास्तविक संख्या बच्चों को ऐसी मिल चुकी है जो खुद के साथ नहीं बना रही है, एक भी अवयव ऐसा मिल जाए समुच्चय में जो खुद के साथ संबंध न बनाए, तो अब बच्चे क्या कह देते हैं, बच्चे ये कह देते हैं कि संबंध जो है समतुल्य नहीं है। तो आप लिख देंगे इंप्लाइज दैट आर समतुल्य नहीं है। क्लियर बच्चों? नेक्स्ट आगे अपन इस पर बात करेंगे सममितता पे। तो सममितता का भी खंडन करेंगे, देखिए कैसे सममित नहीं होगा। सेकंड, सममितता। पीछे के वीडियो सारे देखना बच्चों, तभी चीजों को समझ पाएंगे बच्चे अच्छे से। उदाहरण देके खंडन करेंगे, क्योंकि खंडन के लिए तो अपन एग्जाम्पल लेते हैं, ऐसी वास्तविक संख्याएं ढूंढेंगे, क्योंकि संबंध किसमें परिभाषित है, वास्तविक संख्याओं के समुच्चय में। ऐसे ए और बी ढूंढने हैं कि ए और बी का तो बन जाए और बी और ए का नहीं बने। तो माना कुछ ए बराबर मान लो और कुछ बी बराबर मान लो, दोनों चीजें ढूंढो। ए बराबर एक, बी बराबर मान लो पांच, वही जो पिछले उदाहरण में माना था वही मान के चल पड़ो। माना ए बराबर एक और बी बराबर पांच। तो देखिए एक और पांच का बनाना है तो आप कहेंगे एक से बड़ा या बराबर है पांच क्यूब, है कि नहीं है? बिल्कुल सत्य बात है। पांच क्यूब मतलब पच्चीस और एक का मतलब तो एक। क्यों? संबंध की शर्त क्या है? ए से बड़ा या बराबर हो आपका क्या, बी क्यूब। तो इस संबंध, इस शर्त को यहां रखा, बिल्कुल सही है बात, स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। तो इंप्लाइज दैट एक पांच बिलोंग्स टू आर हो गया एक पांच का संबंध। अब आगे क्या करेंगे, अब पांच का एक के साथ देखेंगे तो विपरीत कर देंगे बच्चे, विपरीत कर देंगे तो आप देखेंगे कि पांच इधर आ जाएगा। अब क्या दिखाना है आपको, देखिए यहां पर बी से बड़ा या बराबर हो ए क्यूब, ये शो करना है। तो बी मतलब पांच, ए क्यूब मतलब एक का क्यूब, बताओ बराबर हो या बड़ा या बराबर होगा क्या? ये तो क्या है पांच और ये कितना बनेगा एक, एक तो पांच से बड़ा भी नहीं है बराबर भी नहीं है, तो संतुष्ट नहीं हुआ। और जब संतुष्ट नहीं हुआ तो बच्चों ने कह दिया पांच एक नॉट बिलोंग्स टू आर. और जब आपने कह दिया कि पांच एक नॉट बिलोंग्स टू आर, तो आपने ये भी कह दिया कि सममितता का खंडन हो चुका है, इसलिए संबंध आर क्या नहीं है, सममित नहीं है। क्लियर स्टूडेंट्स? अब संक्रामकता की तरफ बढ़ते हैं। तीसरा पॉइंट, संक्रामकता।
देखिए, माना ए मान लेते हैं, बी मान लेते हैं और सी मान लेते हैं। मानना क्या सोचकर है कि ए का संबंध बी के साथ बन जाए, बी का संबंध सी के साथ बन जाए, लेकिन ए का संबंध सी के साथ न बन सके। ऐसी तीन वास्तविक संख्याएं बच्चों को चाहिए, तभी तो खंडन हो पाएगा। तो सबसे पहले बी मानेंगे, जैसे अपन ने सेकंड क्वेश्चन में किया था। मान लीजिए इसको पांच ही मान लीजिए, ठीक है, या चार मान सकते थे, चलो पांच मान लिया बी को। पांच क्यूब, क्या ए और बी का बनाने के लिए क्या शर्त पूरी करनी है? ए से बड़ा या बराबर हो बी क्यूब, और बी और सी का बनाने के लिए बी से बड़ा या बराबर हो सी क्यूब, ऐसे ढूंढने, ठीक है। लेकिन ए से बड़ा या बराबर नहीं होना चाहिए सी क्यूब, तो ए और सी का नहीं बन पाएगा। तो बच्चों ने ये पांच ले लिया, पांच क्यूब कितना हो जाएगा? 125, मान लो 124, एक छोटा पांच दस कम और मान सकते थे, सौ मान लेते तो भी चल जाता, लेकिन जस्ट कम ही मान लो एक। अब ए और बी का तो बन गया, और बी और सी का इसको मान लो आप तीन, तो बताओ बी की जगह पांच और सी की जगह तीन, तो तीन का क्यूब करोगे 27, तो यानी कि पांच और तीन का भी बन गया। लेकिन ये तीन क्यूब 27 होगा और ए का वैल्यू 124 होगा, बहुत बड़ा है, तो ए बड़ा होने के कारण सी क्यूब छोटा होने के कारण वहां संबंध नहीं बन पाएगा। ऐसे उदाहरण आपके सामने, कोई दूसरा उदाहरण भी ले सकते थे जैसा कि मैंने आपको बताया है। तो सबसे पहले देखिए ए और बी का, आप कहेंगे कि 124 से बड़ा या बराबर है पांच का क्यूब, तो ये बात इंप्लाइज करती है कि 124 related with 5, related to 5 belongs to R, संबंध आर के अंतर्गत 124 जो है 5 से संबंध बनाएगा। तथा एक दूसरी बात कि 5 और 3 का संबंध चेक करेंगे तो 5 मतलब ये बी और सी मतलब 3, तो 3 स्क्वायर, बिल्कुल सही बात है, 3 स्क्वायर कितना, 3 क्यूब, सॉरी 3 क्यूब कितना बनेगा 27, तो 5 से बड़ा या बराबर है ना 27, तो ये बात क्या इंप्लाइज कर देगी कि 5 कोमा कितना 3 बिलोंग्स टू आर। अब कहेंगे परंतु ए और सी का नहीं बनेगा, परंतु ए और सी के बारे में बताएंगे। ए का मतलब 124 और बड़ा या बराबर सी क्यूब है क्या? देखो three square, sorry three cube नहीं है। कितना हुआ ये थ्री क्यूब? ट्वेंटी सेवन। और ये कितना है? एक सौ चौबीस। कौन बड़ा होगा? एक सौ चौबीस। वो बड़ा कैसे हो सकता है? तो इंप्लाइज दैट एक सौ चौबीस कोमा तीन नॉट बिलोंग्स टू आर. ऐसा कहते ही क्या हो जाएगा? संबंध आर जो है संक्रामक नहीं होगा। तब कहेंगे इंप्लाइज दैट संबंध आर संक्रामक नहीं है। इस तरह से इस क्वेश्चन को सॉल्व कर देंगे आप। तो ये हो गया बच्चों आपका आज। कल जो है अपन इससे आगे के प्रश्नों का हल प्राप्त करेंगे। तब के, तब तक के लिए बच्चों धन्यवाद।